नाटक आया, नाटक आया, नाटक आया, नाटक आया, नाटक आया, नाटक आया, हो गई है पी परवत्सी, अब पिखलनी चाहिए, इस हिमाल्या से कोई गंगा बहनी निकलनी चाहिए, निकलनी चाहिए, निकलनी चाहिए, निकलनी चाहिए, निकलनी चाहिए, निकलनी शत्य है कि ये बुनियाद हिलनी चाहिए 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 हिलनी चाह है ये बुरा हल हम सब मिलकर ही कर रहे हैं कैसे देखना चाहोगे चलो देखते हैं कि अब अरे तुमने इदर क्यों फैंग दे ये तो गंगा है अरे गंगा वैसे भी गंदे क्या फरक पड़ना तो भी चाहिए आसमा है नीला क्यों पानी गीला गीला क्यों है कर अप्शन भरा जिसे देखो आता जाए खाता जाए पीता जाए पेट लेकर बड़ा सोचा है कुण्या कभी सोचा है क्या है नहीं सोचा नहीं तो सोचो अभी जिस देखें मोटी मोटी क्यों है बाते मिल्धी मिठी क्यों है कर उसको भला पेटउ बड़े बंदेरू फिर भारी बंती दू कौन रोके भला सोचा है तुन्हें क्या कभी सोचा है कुण्या नहीं सोचा नहीं तो सोचो अभी मेरे दोस्त ने कानफुर में चमने के बहुत बड़ी फैक्ट्री लगाई है ऐसा तो पानी की तरह बाया है आओ चलो तुम्हें उपसे मिला के लाता हूं अरे और वाई क्या है खार खाना तो बहुत बड़ीया खोला है मकान भी बहुत आदिशान है तुम्हारा अरे बस वाई आपी की क्रिपा है तुई जोगार खाओ अरे बहुत मंद्रियों को चाय कानी खिलाने के वाद तो लाइसेंस मिला फिर बेडर, कॉंट्रेक्टर और ना जाने कौन-कौन आज कर तो बेना लिश्वत कुछ होता ही नहीं है कौन लंबी-लंबी कतारों में लगी कहीं पसे सीधर शद्दो और जुट्कियों में काम हो जाता है आओ तो मैं अपना कार खाना दिखाता हूँ तो देखा अपने मनुष्य के अंदर कितना काम, क्रोज, लोग, मोह, एहंकार भरा हुआ है और इसके चलते वह ब्रश्टर चार की चलंद सीमा तक पहुँच चुका है ब्रश्टर चार हमारे खून में, हमारे डी एने में बस चुका है बिना पैसे दिये तो कोई काम ही नहीं होता इस दुन्या में बृस्यचार गंगा मैया में ही नहीं हमारे पुरे समाज में आ गया है ईश्यव ने इस सुन्दर शिष्टिकी रचना की थी और कामना की थी कि सब प्रेम भाफ से रहे पर अंतु इसा कर कौन रहा है? रंदीश, द्वैश, द्वैश के कारन कौन का रहा है? बेश्टर चाय का सहारा लेकर और थोड़े से लाल अच्क्रे पूरा बड़ा अच्कर पैदा कर दिया और ये अच्कर बहुत बड़ा होता जा रहा है और मनुश्य की आत्मा मलीन होती जा रही है और वे चोरी, डाका, रिश्वत, गूस इन सब व्यस्नों में इतने ड़स चुके हैं कि सब को शुद्धी करन की अवश्यक्ता हो गई है और ये तब ही होगा जब हम योग ध्यान, प्रनायाम, आधी का सहारा लेकर अपनी आत्मा को शुद्ध कर पर मात्मा में विलीन करेंगे जैसे गंगा मा इस धर्ती पर आई, मानव जाती के कल्यान है तूप रंतु मनुश्य नहीं उनका मान नहीं रखा सुच गंगा अभ्यान दोरा, गंगा की सफाई का कार अब हमारे चन्द पर है और वह दिन दूर नहीं जब हमारी गंगा मा अपनी पवित्रता पून कर लेगी और गंगा मा की पवित्रता के साथ मानव के मन के जो विकार है, जो काम होते हैं क्रोध, लोग, मों से वह दूर हो जाएंगे और उसके साथ साथ मन की शांती पाने में भी मानव सफल होगा अब वक्त है शुद्धी करण का और इस समाज को रहने लाइक बनाने का उब लाशाचा!